सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। क्लास की हम शुरुआत करेंगे और आज अपन क्या पढ़ेंगे, न्यूक्लियस यानी केंद्रक पढ़ेंगे। ठीक है, Cell biology की जितने भी Cell orgenells हैं उसमें सबसे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट रहता है वो कौन सा रहेगा, न्यूक्लियस रहता है। ठीक है भाई, कहने का मतलब है अब तक हमने जितने भी Cell orgenells पढ़े हैं उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूक्लियस है, केंद्रक है। वो भी तो इम्पॉर्टेंट तो वो भी है, लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्या है, न्यूक्लियस है। अब देखिए ये डायग्राम आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पर नज़र आ रहा है ना, अरे नज़र आ रहा है ना डायग्राम किसका है, अरे भाई केंद्रक पढ़ रहे हैं तो डायग्राम किसका होगा, केंद्रक का होगा ना। ये क्या है, एक सेल है, सेल है और सेल के अंतर्गत क्या पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है। केंद्रक के बाहर वाली जो लेयर है उसको बाह्य केंद्रक झिल्ली यानी आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहा जाता है। जो अंदर वाली लेयर है उसको आंतरिक केंद्रक झिल्ली यानी इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहा जाता है। इन दोनों झिल्लियों के बीच में एक स्पेस पाया जाता है। कौन सा स्पेस, देखो ये वाला स्पेस, ये वाला स्पेस, ये वाला स्पेस। इस स्पेस को पेरीन्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है, परिकेंद्रिकीय अवकाश इसको कहा जाता है। ठीक है, देखो ये रहा, यहाँ पर नजर आ रहा है ना, ये रहा पेरीन्यूक्लियर स्पेस, परिकेंद्रिकीय अवकाश इसको कहा जाता है। ठीक है भाई, मैंने क्या बताया आपको, ये तो बाहर वाली लेयर है और ये अंदर वाली लेयर है, ये बाहर वाली लेयर है और ये अंदर वाली लेयर है, ये बाहर वाली लेयर है और ये अंदर वाली लेयर है। इसके बीच में जो स्पेस पाया जाता है उसको परिकेंद्रिकीय अवकाश कहा जाता है। समझ आ रहा है ना। अब देखो न्यूक्लियस यानी केंद्रक के अंतर्गत जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है इसको क्या कहा जाता है, केंद्रिका यानी न्यूक्लियोलस कहा जाता है। ध्यान रखना, केंद्रिका के ऊपर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती है, यानी न्यूक्लियोलस के ऊपर कोई भी मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है। भाई केंद्रक के ऊपर तो पाई जाती है ना, अरे केंद्रक के ऊपर तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाती है कि नहीं पाई जाती, पाई जाती है, और वो भी कितनी, दो तरीके की, यानी ये एक तो बाहर वाली हो गई और एक अंदर वाली हो गई, यानी एक तो इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और एक कौन सी होगी, आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। इन दोनों मेम्ब्रेन के बीच में एक स्पेस पाया जाता है जिसको पेरीन्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। और यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर नज़र आ रही है ये केंद्रिका होती है। जाल जैसी स्ट्रक्चर आपको जो नज़र आ रही है ये क्या होती है, क्रोमेटिन। इसको क्रोमेटिन जाल कहा जाता है। आगे चल कर के यही किसका निर्माण करेगा, क्रोमोसोम का निर्माण करेगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, आगे आएंगी, बस आप सुनते हुए चलो ध्यान से। ठीक है, और ध्यान रखना, देखो केंद्रक, केंद्रिका और ये जो क्रोमेटिन है ये कहाँ पर पाए जाते हैं, केंद्रक के अंदर पाए जाते हैं। ये तो पता है ना, डायग्राम में आपको दिख भी रहा है। देखो, देखो ना तो ढंग से देखा करो चीज़ों को, ताकि पॉइंट्स आपके क्या हो, अच्छे से क्लियर हो। अब देखिए अब ये जो केंद्रक नज़र आ रहा है इसमें आपको बीच बीच में स्पेस भी नज़र आ रहा है, आ रहा है ना, इसको न्यूक्लियर पोर्स यानी केंद्रक छिद्र कहा जाता है। ठीक है, अब केंद्रक छिद्र के बीच में ये जो है स्ट्रक्चर आपको ये ऐसे ट्रायंगल जैसी स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, इसको क्या कहा जाता है? इसको एन्युलस कहा जाता है, या फिर इसको प्लग या फिर ब्लेब भी कहा जाता है। आप तो ये याद रख लेना, इसको क्या कहा जाता है? एन्युलस कहा जाता है। कहाँ पर पाई जाती है? जो छेद होते हैं ना केंद्रक छिद्र, वहाँ पर ट्रायंगल जैसी स्ट्रक्चर पाई जाती है। अब देखिए केंद्रक के अंतर्गत जो द्रव्य पाया जाता है, द्रव्य पाया जाता है, इसको क्या कहा जाता है? भाई एक बात बताओ, कोशिका के अंतर्गत जो द्रव्य पाया जाता है उसको क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहा जाता है। भाई ये क्या है? एक सेल है, उस सेल के अंतर्गत ये जो स्पेस आपको नजर आ रहा है ये क्या होता है? कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म होता है। तो अपन अपने को ये बात पता है, कोशिका के अंतर्गत जो द्रव्य पाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहा जाता है। उसी तरीके से केंद्रक के अंतर्गत जो द्रव्य होता है उसको क्या कहा जाता है? केंद्रक द्रव्य यानी न्यूक्लियोप्लाज्म कहा जाता है, है ना। समझ आ रहा है ना? ये तो पता है, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो पता होगी मोस्टली, क्योंकि सारे के सारे क्या होते हो आप, इंटेलिजेंट होते हो। अब देखिए केंद्रक के ऊपर ये आपको मोती जैसी स्ट्रक्चर नज़र आ रही है। भाई ये केंद्रक की कौन सी झिल्ली है? बाहर वाली झिल्ली है, यानी आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है जिस पर मोती जैसी स्ट्रक्चर नजर आ रही है। इसको क्या कहा जाता है? राइबोसोम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राइबोसोम कहा जाता है। राइबोसोम का निर्माण कहाँ पर होता है? अगर आपसे कोई पूछ ले कि राइबोसोम का निर्माण कहाँ पर होता है तो आप ये कहोगे कि राइबोसोम का निर्माण केंद्रक के अंदर होता है। फिर ये राइबोसोम इस न्यूक्लियर पोर के द्वारा यहाँ पर आ जाता है। ये क्या है? कोशिका का कोशिका द्रव्य है, है ना। यानी केंद्रक छिद्र से होता हुआ राइबोसोम कहाँ पर आ जाता है? कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म में आ जाता है। कुछ राइबोसोम हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर भी पाए जाते हैं। ये क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जो केंद्रक झिल्ली से क्या रहती है? अटैच रहती है। इस पर भी क्या पाए जाते हैं? कुछ राइबोसोम आपको नजर आ रहे हैं। जहाँ तक ये राइबोसोम इस अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर पाए जाते हैं उसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है, यानी खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका इसको कहा जाता है। और जहाँ पर ये राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं उस अंतःप्रद्रव्यी जालिका को स्मूथ अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहा जाता है, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहा जाता है। ये तो सारी चीज़ें मैं बता चुकी हूँ। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरीके की होती है, एक तो रफ होती है और एक ऐसी होती है स्मूथ होती है। जो रफ होती है उसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं और जो स्मूथ होती है उस पर राइबोसोम क्या होते हैं? अब्सेंट होते हैं। मुझे एक बात बताओ, जैसे आपका फेस है, आपके फेस के एक साइड में फुंसियाँ हो रखी है, तो आप एक साइड में जैसे ही उसको टच करते हो, भाई आपके जो चिक है वहाँ पर फुंसियाँ हो रखी है, जैसे ही आप उसे टच करते हो तो आपको रफ, आपकी जो हाथ है उससे टच करते हो तो आपको ऐसी रफनेस महसूस होती है, होती कि नहीं होती? और जैसे ही उन फुंसियों को हटा दिया जाए तो आपकी स्किन कैसी हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी। बस उसी तरीके से जहाँ पर राइबोसोम प्रेजेंट है वो अंतःप्रद्रव्यी जालिका खुरदरी होगी, जहाँ पर राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है वो अंतःप्रद्रव्यी जालिका कैसी होगी, चिकनी होगी। ठीक है, तो ये जो डायग्राम था ये किसका था, केंद्रक का था। समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें। अब देखिए, अब आगे चलते हैं, एक एक करके सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। सबसे पहले केंद्रक झिल्ली पढ़ेंगे। केंद्रक झिल्ली को कैरियोटोथिका भी कहा जाता है, इसको न्यूक्लियर एनवेलप भी कहा जाता है। ठीक है, केंद्रक झिल्ली भाई केंद्रक झिल्ली है यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दो तरीके की होती है, एक आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, एक इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। दोनों मेम्ब्रेन 75 एंगस्ट्रम क्या होती है, मोटी होती है। इनके बीच में एक स्पेस पाया जाता है, उसको पेरी केंद्रीय अवकाश यानी पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। ये सारी चीज़ें बता चुके हूँ, बस अब थोड़ी कल पोर्शन लिखा हुआ है इसलिए लिखा है ताकि आपको लंबे समय तक चीज़ें क्या रहें, याद रहें। ठीक है, बाकी तो लिखने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि अगर डायग्राम बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है। biology की सबसे बड़ी खास बात है, अगर आपको डायग्राम याद है तो आप थोड़ी अपने आप लिख सकते हो। देखो, केंद्रक झिल्ली में अनेक छिद्र होते हैं और इनको क्या कहा जाता है, केंद्रक छिद्र कहा जाता है। ठीक है, इन छिद्रों से होकर के केंद्रक और कोशिका द्रव्य के बीच में पदार्थों का क्या होता है, एक्सचेंज होता है। केंद्रक और कोशिका द्रव्य के बीच में पदार्थों का क्या होता है, एक्सचेंज होता है। ठीक है, ये केंद्रक छिद्रों पर न्यूक्लियोप्लाज्मिक प्रोटीन की अष्टक रचना पाई जाती है, जिसे क्या कहा जाता है, एन्युलस या फिर ब्लेब कहा जाता है। बताया ना, इस तरीके से स्ट्रक्चर होती है। ये केंद्रक है और केंद्रक के अंतर्गत ये छिद्र पाए जाते हैं जिनको केंद्रक छिद्र कहा जाता है। और यहाँ पर इस तरीके से एक ट्रायंगल जैसी स्ट्रक्चर थी जो कि न्यूक्लियोप्लाज्मिक प्रोटीन की अष्टक रचना है और इसे ही क्या कहा जाता है, एन्युलस और ब्लेब कहा जाता है। एन्युलस और न्यूक्लियर पोर आपस में मिल करके किसका निर्माण करते हैं, रंध्र सेमिसर यानी पोर कॉम्प्लेक्स का निर्माण करते हैं। पोर कॉम्प्लेक्स का निर्माण कैसे होता है, एन्युलस और न्यूक्लियर पोर यानी केंद्रक छिद्र आपस में मिलकर के रंध्र सेमिसर का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। मुक्त न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक आदान प्रदान पर क्या करता है, रोक लगाता है। ठीक है, राइबोसोम केंद्रक में बनते हैं और केंद्रक छिद्रों के द्वारा कहाँ पर आ जाते हैं, कोशिका द्रव्य में आ जाते हैं। ये लाइन आप ध्यान रखेंगे। राइबोसोम का निर्माण कहाँ पर होता है, केंद्रक के अंतर्गत होता है। फिर केंद्रक छिद्रों के द्वारा राइबोसोम कहाँ पर आ जाता है, कोशिका द्रव्य में आ जाता है। ठीक है, अब देखिए आंतरिक केंद्रक झिल्ली के ठीक नीचे लैमिन प्रोटीन के तंतुओं का एक नेटवर्क पाया जाता है और इसे न्यूक्लियर लैमिना कहा जाता है, जो केंद्रक झिल्ली की वृद्धि के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होता है। यहाँ पर डायग्राम में अच्छे से चीज़ क्लियर हो जाएगी। आपको पता है ये केंद्रक है और केंद्रक के बाहर वाली झिल्ली है और ये केंद्रक के अंदर वाली झिल्ली है। अंदर वाली झिल्ली के ठीक नीचे लैमिन प्रोटीन के तंतुओं का इस तरीके से आपको नजर आ रहा है, है ना।
ये एक नेटवर्क है और इसे ही क्या कहा जाता है, न्यूक्लियर लैमिना कहा जाता है, जो कि केंद्रक झिल्ली की वृद्धि के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होता है, है ना, केंद्रक झिल्ली की वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है। तो आप क्या कहोगे, न्यूक्लियर लैमिना, ठीक है। अब देखो न्यूक्लियोप्लाज्म, इसको कैरियोलिम्फ भी कहा जाता है। दोनों ही नाम आपको याद रखने हैं, कई जगह कैरियोलिम्फ ही लिखा हुआ मिलता है। तो आप न्यूक्लियोप्लाज्म हिंदी में आप इसे केंद्रक द्रव्य कहोगे, एक और नाम है इसको कैरियोलिम्फ भी कहा जाता है। कहाँ पर पाया जाता है, केंद्रक के अंदर का, केंद्रक के अंतर्गत पाया जाता है। भाई केंद्रक द्रव्य कहाँ पर पाया जाएगा, केंद्रक के अंदर ही पाया जाएगा। इसी द्रव्य में क्या पाई जाती है, न्यूक्लियोलस यानी केंद्रिका पाई जाती है, और साथ में क्या पाया जाता है, क्रोमेटिन जाल भी पाया जाता है। ये क्या है, एक केंद्रक है। अरे क्या है, केंद्रक है ना। और केंद्रक के अंतर्गत इस तरीके से स्ट्रक्चर आपको बताई थी थोड़ी देर पहले। ये क्या होती है, न्यूक्लियोलस यानी केंद्रिका होती है। और इस तरीके की जो स्ट्रक्चर पाई जाती है केंद्रक के अंतर्गत उसको क्रोमेटिन जाल कहा जाता है। ये क्रोमेटिन जाल आगे चल करके किसका निर्माण करता है, क्रोमोसोम का निर्माण करता है, गुणसूत्र का निर्माण करता है। गुणसूत्र पर क्या पाए जाते हैं, अरे क्या पाए जाते हैं, जीन नहीं पाए जाते क्या गुणसूत्र पर पाए जाते हैं ना। हम्म, अब देखो इसी द्रव्य में calcium ion, magnesium ion, DNA polymerase, RNA polymerase, nucleotides, nucleoside, histone और नॉन हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है। समझ में आ गया भाई। इसी में कैल्शियम आयन पाया जाता है, मैग्नीशियम आयन पाया जाता है, डीएनए पॉलीमरेज पाया जाता है, आरएनए पॉलीमरेज पाया जाता है, न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं, न्यूक्लियोसाइड्स पाए जाते हैं, हिस्टोन, नॉन हिस्टोन प्रोटीन सारी की सारी कहाँ पर पाई जाती हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म यानी केंद्रक द्रव्य में पाई जाती हैं। न्यूक्लियोटाइड्स क्या होते हैं, न्यूक्लियोसाइड्स क्या होते हैं, हिस्टोन प्रोटीन क्या होती है, नॉन हिस्टोन प्रोटीन क्या होती है, ये सारी की सारी जब मोलिकुलर biology पढ़ेंगे वहाँ पर ये चीज़ें डिस्कस होंगी। अभी सिर्फ आपको इतना ही ध्यान रखना है ये चीज़ें कहाँ पर पाई जाती हैं, केंद्रक द्रव्य के अंतर्गत पाई जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे केंद्रिका। और ये एक बात बताओ, केंद्रिका कहाँ पर पाई जाती है, अरे कहाँ पर पाई जाती है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि केंद्रिका केंद्रक के अंतर्गत पाई जाती है। केंद्रिका के ऊपर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती, ये बात मैंने आपको बताई थी, जो कि आपको क्या करनी है, याद ही रखनी है। अब देखो प्रोकैरियोट्स में क्या होती है, एब्सेंट होती क्या, केंद्रिका। प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं, यूकैरियोट्स क्या होते हैं, सारी चीज़ें बता चुकी हूँ जब Cell biology हमने शुरुआती दौर में स्टार्ट किया था तब, है ना। आमतौर पर प्रति केंद्रक एक क्या होती है, केंद्रिका होती है, यानी एक केंद्रक के अंतर्गत एक ही केंद्रिका होती है। ये तो सामान्य कंडीशन होती है भाई। कहने का मतलब है ज़्यादातर एक केंद्रक में एक ही केंद्रिका यानी न्यूक्लियोलस पाई जाती है। मानव में पांच केंद्रिका यानी न्यूक्लियोलस हो सकती हैं।
जो गुणसूत्र की केंद्रिका संगणक क्षेत्र पर पाई जाती है। क्या बताया? यानी आमतौर पर केंद्रक के अंतर्गत एक ही केंद्रिका पाई जाती है, लेकिन मानव यानी ह्यूमन बीइंग, अरे अपनी ह्यूमन बीइंग की बात कर रही हूँ, वहाँ पर केंद्रिकाएं कितनी हो सकती हैं? पाँच हो सकती हैं। वो का, पाई कहाँ पर जाती हैं? केंद्रिका संगणक क्षेत्र। ये क्या होता है? न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजर रीजन, यानी इसको शॉर्ट में एनओआर कहा जाता है। ये एनओआर क्या होता है थोड़ी देर बाद में आएगा, वहाँ पर हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब आगे देखिए, तेरह, चौदह, पंद्रह, इक्कीस, बाईस गुणसूत्र पर एनओआर क्या होता है? उपस्थित, और वहीं पर केंद्रिका क्या होती है? पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है? तेरह, चौदह, पंद्रह, इक्कीस, बाईस क्रोमोसोम पर एनओआर क्या होता है? उपस्थित होता है, और वहीं पर केंद्रिका पाई जाती है। एक बात ध्यान से सुनना है यहाँ पर मेरी कि जो एनओआर रीजन है वो सभी क्रोमोसोम्स यानी सभी गुणसूत्रों में नहीं पाया जाता, कुछ ही गुणसूत्रों में पाया जाता है, ठीक है। ये इतनी सी बात ध्यान रखेंगे ना? अरे रखेंगे ना। हम्म अब देखो, प्याज में चार केंद्रिकाएं उपस्थित होती हैं। प्याज में कितनी होती है? चार केंद्रिकाएं उपस्थित होती हैं। एम्फीबियंस की हू साइट में दो हजार केंद्रिकाएं उपस्थित हो सकती हैं। भाई प्याज में तो चार केंद्रिकाएं उपस्थित हैं, जबकि एम्फीबियंस की हू साइट में दो हज़ार केंद्रिकाएं उपस्थित हो सकती हैं। सीधी सी बात है कि आमतौर पर एक केंद्रक में एक ही केंद्रिका होती है, लेकिन ह्यूमन बीइंग की बात करें तो वहाँ पर पांच केंद्रिकाएं हो सकती हैं। प्याज की बात करें तो वहाँ पर चार उपस्थित होती हैं। एम्फीबियंस हू साइट की बात करें तो वहाँ पर कितनी होती हैं? दो हज़ार केंद्रिकाएँ उपस्थित हो सकती हैं। अब देखो, केंद्रिका की खोज किसने की? फोंटेना ने की। केंद्रिका जो नाम था वो किसने दिया? बोमेन ने दिया। ये चीज़ आप थोड़ी सी याद रखेंगे, पूछ भी लें ना भी पूछे, है ना, पर याद तो रखना ही है। देखो सब्जेक्ट को है कि आपको पढ़ना पड़ेगा, बहुत अच्छे से आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। फिर जो क्वेश्चंस हैं जहाँ जहाँ से ज़्यादा ज़्यादा पूछे जा रही है उनको आपको बार बार पढ़ना है। पढ़ना तो पूरा ही है आपको, ऐसा नहीं है, है ना। अब देखो, केंद्रिका पर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती है। केंद्रिका पर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती है। केंद्रिका द्वारा आरएनए का क्या होता है? संश्लेषण होता है। केंद्रिका राइबोसोम बनाने की फैक्ट्री है। ये बात मैंने बता दी कि केंद्रिका पर कोई भी झिल्ली नहीं पाई जाती है, ठीक है। और केंद्रिका के द्वारा किसका संश्लेषण होता है? आर आरएनए का होता है। तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लूँ कि केंद्रिका के द्वारा आरएनए का संश्लेषण होता है, तो आप ये बोलोगे आर आरएनए का संश्लेषण यानी सिंथेसिस होता है। और केंद्रिका राइबोसोम बनाने की फैक्ट्री है। राइबोसोम बनाने की फैक्ट्री केंद्रिका, और प्रोटीन बनाने की फैक्ट्री राइबोसोम, ठीक है। अरे क्लियर हो रहा है ना सारी चीज़ें?
अब हम पढ़ेंगे केंद्रिका का संगठन। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? केंद्रिका का संगठन। और सबसे पहले तंतुमय भाग, इसको फाइब्रिलर पार्ट भी कहा जाता है। ये केंद्रिका का सेंट्रल भाग क्या करता है? बनाता है। यहाँ पर राइ-, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन से बने हुए तंतु पाए जाते हैं। ठीक है, क्या बताया? ये केंद्रिका का सेंट्रल भाग बनाता है। कौन? तंतुमय भाग है जो कि सेंट्रल भाग बनाता है। ये राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन से बने हुए तंतु पाए जाते हैं। यहाँ पर राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन से बने हुए तंतु पाए जाते हैं। कहाँ पर? तंतुमय भाग में। दूसरा जो भाग है वो कणिकामय भाग है। यहाँ केंद्रिका का ये परिधीय भाग बनाता है। अरे भाई, जो तंतुमय भाग था वो तो केंद्रिका का क्या बनाता था? बनाता था सेंट्रल पार्ट, और ये यहाँ पर परिधीय भाग बनाता है। ये भाग राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन से बनी हुई कणिकाओं से क्या है? युक्त है। तो ये चीज़ें आप याद कर लेंगे थोड़ी, है ना। पार्स अमोरफा, ये भाग केंद्रिका का मैट्रिक्स भाग है और इसमें तंतु और कणिकाएं दोनों क्या होती हैं? उपस्थित होती हैं। तो मैंने क्या बताया कि जो केंद्रिका का संगठन होता है उसमें एक तो तंतुमय भाग होता है, ये जो तंतुमय भाग होता है वो सेंट्रल भाग बनाता है, ठीक है, किसका? केंद्रिका का। दूसरा कैसा होता है? कणिकामय भाग होता है, ये केंद्रिका का परिधीय भाग बनाता है, ठीक है। और जो पार्स अमोरफा है ये भाग केंद्रिका का मैट्रिक्स भाग है और इसमें तंतु और कणिकाएं दोनों क्या होती हैं? प्रेजेंट होती हैं। ये न्यूक्लियोलस का क्या था? संगठन था, केंद्रिका का संगठन था। अब देखो क्रोमेटिन धागे, क्रोमेटिन धागे ये कहाँ पर पाए जाते हैं मुझे ये बताओ? केंद्रक के अंतर्गत पाए जाते हैं ना, अभी थोड़ी देर पहले बताया ना। ये क्या है? केंद्रक है, और इसमें इस तरीके की जो स्ट्रक्चर थी वो तो न्यूक्लियोलस थी, और जाल जैसी स्ट्रक्चर थी वो क्या थी? क्रोमेटिन के धागे, या फिर उसको क्रोमेटिन के जाल भी कह सकते हो। आगे चल करके ये क्रोमेटिन जाल क्या करते हैं? गुणसूत्र का निर्माण करते हैं। गुणसूत्र पर क्या पाए जाते हैं? जीन पाए जाते हैं, ये तो पता है ना। हम्म, अब देखो इंटरफेज यानी अंतरावस्था में क्रोमेटिन धागे क्रोमेटिन जाल के रूप में पाए जाते हैं। क्या बताया? यानी जब कोशिका विभाजन होता है तो वहाँ पर जो इंटरफेज यानी अंतरावस्था आती है उसमें क्रोमेटिन धागे क्रोमेटिन जाल के रूप में क्या होते हैं? पाए जाते हैं। कोशिका विभाजन के वक्त यही क्रोमेटिन जाल संघनित होकर के स्पष्ट गुणसूत्रों में बदल जाता है। ठीक है, समझ में आ गया भाई? क्या बताया? ये जो क्रोमेटिन जाल है ये जैसे ही सेल डिवीजन यानी कोशिका विभाजन होता है वहाँ पर क्रोमेटिन जाल क्या करेगा? संघनित हो जाएगा और स्पष्ट गुणसूत्रों में बदल जाएगा। ठीक है, ये जो अब देखो गुणसूत्र के बारे में पढ़ेंगे, अब यहाँ पर अपन नजर आ रहा है क्या, ऐसे ठीक है, हाँ। गुणसूत्र, ये जो क्रोमोसोम नाम है ये वाल्डेयर ने दिया था और ये रंगीन यानी कलर्ड बॉडी होती है, कलरफुल होते हैं। शब्द किसने दिया था? वाल्डेयर ने दिया था। अगर क्रोमेटिन शब्द की बात करें तो वो किसने दिया? फ्लेमिंग ने दिया। क्या बताया मैंने, यानी जो क्रोमोसोम्स हैं वो कैसे होते हैं? कलर्ड होते हैं। क्रो-, क्रोमोसोम शब्द की बात करें यानी वोल्डेयर ने दिया, यानी खोज वोल्डेयर ने नहीं की लेकिन शब्द दिया क्रोमोसोम, वो किसने दिया? वोल्डेयर ने दिया। क्रोमेटिन शब्द ये किसने दिया? ये फ्लेमिंग ने दिया, है ना। ये चीज़ें याद रखेंगे, पूछी जाती है। इन रचनाओं का सर्वप्रथम ट्रेडेस्केंसिया की पराग मातृ कोशिकाओं में होपमीस्टर और नगेली ने प्रेषित किया। ठीक है, गुणसूत्र की खोज का जो श्रेय है वो किसको जाता है? स्टार्सबर्गर को जाता है। देखो गुणसूत्र की खोज का जो श्रेय है वो तो स्टार्सबर्गर को जाता है, लेकिन गुणसूत्र जो शब्द है वो किसने दिया? वोल्डेयर ने दिया। अगर वहीं अगर हम क्रोमेटिन शब्द की बात करें तो वो किसने दिया? फ्लेमिंग ने दिया। गुणसूत्र आनुवांशिकता के वाहक है और इन पर रेखीय क्रम में क्या होते हैं? जीन पाए जाते हैं। ये बात सबको पता है, यानी जो क्रोमोसोम होते हैं वो आनुवांशिकता के क्या होते हैं? वाहक होते हैं। ठीक है भाई, ये क्रोमोसोम ही तो है जो एक इंफॉर्मेशन को आगे लेकर के जाते हैं, यानी आनुवांशिकता के क्या होते हैं? वाहक होते हैं और इनके ऊपर क्या होते हैं? जीन प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, गुणसूत्रों के अध्ययन के लिए सबसे बढ़िया जो फेज होती है वो कौन सी होती है? मेटाफेज होती है, जिसमें गुणसूत्र सबसे स्पष्ट दिखाई देते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये जो लाइन है ना, इसको ऐसे बॉक्स में बंद कर लेना आपको। गुणसूत्रों के अध्ययन के लिए सबसे बढ़िया प्रवास्ता मेटाफेज है, जिसमें गुणसूत्र सबसे स्पष्ट दिखाई देते हैं। गुणसूत्र की साइज की बात करें तो 0.25 माइक्रोन से लेकर के 30 माइक्रोन होती है। ठीक है, सबसे छोटे गुणसूत्र किस में पाए जाते हैं? बर्ड्स में पाए जाते हैं। इनकी जो साइज होती है वो 0.25 माइक्रोन होती है और सबसे जो बड़े गुणसूत्र हैं वो ट्रिलियम प्लांट में पाए जाते हैं, जिनकी साइज करीब 30 से लेकर के 22 माइक्रोन तक होती है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा क्या करेंगे, याद ही कर लेंगे इन चीज़ों को। वैसे तो ये चीज़ें नहीं पूछी जाती, साइज वगैरह नहीं पूछेगा, थोड़ा सा ध्यान रख लेना आप।
पादपों में जंतुओं की अपेक्षा अधिक बड़े क्या पाए जाते हैं, गुणसूत्र पाए जाते हैं। यानी जो जंतु है उसमें उसके कंपैरिजन में पादपों में क्या होते हैं, अधिक बड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। अगर नंबर की बात करें, गुणसूत्रों के नंबर की बात करें तो आप सबको पता है कि गुणसूत्र की संख्या हर जाति में क्या होती है, निश्चित होती है। मुझे एक बात बताओ, आपके अंतर्गत ह्यूमन बीइंग में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है, गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? आप सबको पता है कि गुणसूत्र की संख्या ह्यूमन बीइंग में 46 होती है। ये सीधा और सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है जनरल science में, 46 होती है, ठीक है ना। और अगर मैं ये पूछूं कि आपके पापा में कितनी है तो आप ये बोलोगे 46 है, आपकी मम्मी में कितनी है तो आप बोलोगे 46 है। ये कैसा सवाल है, है ना। सब में कितनी होती है, 46 होती है। लेकिन कई बार ऐसी कंडीशंस होती हैं जहाँ पर आगे पीछे होती है तो वहाँ पर बहुत सारी डिजीज उनको क्या हो जाती है, क्रिएट हो जाती है। क्रोमोसोम की संख्या निश्चित होती है, ठीक है। अब देखो क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र, गुणसूत्र की दो फॉर्म हो सकती हैं। दो फॉर्म कौन सी हो सकती है, एक तो डिप्लॉइड, डिप्लॉइड का मतलब टू एन होता है और हैप्लॉइड का मतलब एन होता है। ये द्विगुणित है और ये अगुणित है। द्विगुणित यानी दो, यानी क्रोमोसोम के सेट कितने होते हैं, दो, और हैप्लॉइड मतलब अगुणित, अगुणित मतलब एक सेट ऑफ क्रोमोसोम यहाँ पर प्रेजेंट होता है। यानी दो जोड़े होते हैं यहाँ पर क्रोमोसोम के और यहाँ पर क्या होता है, एक जोड़ा होता है। तो डिप्लॉइड का मतलब टू एन और हैप्लॉइड का मतलब एन होता है, ठीक है। अब देखो ह्यूमन बीइंग के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे और आप सबको पता है कि ह्यूमन बीइंग में 46 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, डिप्लॉइड फॉर्म में और हैप्लॉइड फॉर्म में 23 पेयर्स होते हैं। यानी क्रोमोसोम तो हमारे में कितने होते हैं, 46 होते हैं। गुणसूत्रों की संख्या हमारे अंतर्गत 46 होती है। अगर मैं पेयर यानी जोड़े की बात करूं तो कितना होता है, 23 होता है। यानी एक जोड़े में दो गुणसूत्र हैं तो कितने हो गए, 46 हो गए, है ना। इसी तरीके से कुछ और देखेंगे अपन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है और विभिन्न प्रकार के एग्जामों में पूछे गए हैं। अब देखो म्यूकर हैमिलस, इसमें टू एन यानी दो, यानी जो डिप्लॉइड फॉर्म होती है उसमें दो क्रोमोसोम होते हैं और हैप्लॉइड में कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी एक जोड़ा पाया जाता है हैप्लॉइड फॉर्म में। एक में कितने क्रोमोसोम होते हैं, एक जोड़े में कितने क्रोमोसोम होते हैं, दो होते हैं ना। तो ये लिस्ट नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स यानी सबसे कम संख्या में जो क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं वो म्यूकर हैमिलस में पाए जाते हैं। टू एन बराबर कितने होते हैं, दो होते हैं। और ये एक तरीके की क्या है, फंजाई यानी कवक है, याद रखेंगे भैया, है ना। और देखो हैप्लोपेपस ग्रेसिलस, इसमें टू एन बराबर कितना होता है, चार होता है और एन बराबर कितना हो गया, दो हो गया। और ये जो हैप्लोपेपस ग्रेसिलिस है ये कंपोजिटिव फैमिली से क्या करता है, बिलोंग करता है। फैमिली आएंगे हमारे, अभी चार फैमिली है आपके सिलेबस में, वो हम पढ़ेंगे एक एक करके। अब देखिए टकाकिया, ये एक तरीके का क्या है, ब्रायोफाइट है और इसमें टू एन बराबर फोर क्रोमोसोम्स होते हैं और एन बराबर कितना हो गया, दो हो गया।
है ना। टू एन का मतलब डिप्लॉइड फॉर्म है और एन का मतलब हैप्लॉइड फॉर्म है, ये सबको पता है आपको। अब देखो वीट, वीट क्या होता है? गेहूं होता है, और ये ट्रिटिकम एस्टिवम, ये क्वेश्चन पूछा जाता है वीट का साइंटिफिक नेम क्या है, तो ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। टू एन बराबर फोर्टी टू होता है, जबकि एन बराबर यहाँ पर कितना होगा, ट्वेंटी वन हो गया। ये जितने भी एग्जाम्पल यहाँ पर लिखे गए हैं सारे के सारे पूछे गए हैं, तो ये आपको क्या करने हैं, याद ही करने हैं। मेज यानी मक्का टू एन बराबर ट्वेंटी होता है, एन बराबर कितने होते हैं, टेन होते हैं। पाइसम सेटम, इसको मटर कहा जाता है, इसमें टू एन बराबर फोर्टीन होते हैं और एन बराबर कितने हैं, सात है, सेवन है। अब देखो एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स, ये एक तरीके का प्रोटोजोन है, ये एनिमल्स हैं, प्रोटोजोन तो नहीं है, हाँ एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स है जो कि टू एन बराबर टू होता है और एन बराबर कितना होता है, एन होता है। ये least number of chromosome in animals, यानी ये एनिमल्स में सबसे कम संख्या में जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स में पाए जाते हैं। टू एन बराबर टू और एन बराबर कितना है, एक है। एलोकेंथा, ये है एक तरीके का प्रोटोजोइंस जिसमें टू एन बराबर सोलह सौ और एन बराबर कितना होता है, आठ सौ, यानी highest number of chromosomes animals में तो वो होलोकेंथा हो जाएगा। इसमें टू एन बराबर सोलह सौ होता है और एन बराबर कितना होता है, आठ सौ होता है। इसी तरीके से देखो एक और यहाँ पर लिखा है ओफियोग्लोसम, इस ओफियोग्लोसम रेटिकुलेटम, इसमें टू एन बराबर बारह सौ साठ होते हैं और एन बराबर कितने होते हैं, छः सौ तीस। ये हाईएस्ट नंबर इन प्लांट, ये दो, ये तो देखो प्लांट में है और ये यहाँ पर किस में है, एनिमल्स में। ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ये किस में है, एनिमल्स में है। ये एक तरीके का क्या है, प्रोटोजोन्स है, ठीक है। अब देखो सेप के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे, किसकी सेप के बारे में पढ़ क्या रहे हैं, गुणसूत्र पढ़ रहे हैं, क्रोमोसोम पढ़ रहे हैं, और ये क्रोमोसोम की क्या है, शेप यानी आकार, आकृति है। तो ये कैसी हो सकती है, आई हो सकती है, जे हो सकती है और एल हो सकती है और वी हो सकती है। होंगी कैसे, ये हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए सेंट्रोमियर की पोजीशन के आधार पर शेप यहाँ पर हम क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे। सेंट्रोमियर यानी गुणसूत्र में मध्य में जो बिंदु पाया जाता है उसको क्या कहते हैं, गुणसूत्र बिंदु यानी सेंट्रोमियर। देखो इस तरीके से ये क्या है, अरे ये क्या है, एक गुणसूत्र है, ठीक है। ये जो यहाँ पर पाया जाता है गुणसूत्र बिंदु, इसी को क्या कहा जाता है, इंग्लिश में सेंट्रोमियर कहा जाता है। ये गुणसूत्र की क्या होती हैं, सिराएं होती हैं। ये भी क्या होती हैं, गुणसूत्र की सिराएं होती हैं। यानी दो गुणसूत्र की सिराएं गुणसूत्र बिंदु के एक साइड होती है और दूसरी तरफ होती है, यानी आधे गुणसूत्र इधर और आधा उधर, और बीच में क्या होता है, सेंट्रोमियर। तो आप इसे हाफ क्रोमेटिड कह सकते हैं, इसको भी क्या कह सकते हैं, हाफ क्रोमेटिड कह सकते हैं। बीच में जो बिंदु होता है उसको गुणसूत्र बिंदु यानी सेंट्रोमियर कहते हैं, और इसी सेंट्रोमियर के आधार पर हम गुणसूत्र की जो शेप है वो डिसाइड करते हैं। समझ आ रहा है? अब देखो इसी आधार पर ये चार प्रकार का होता है। चार प्रकार यहाँ पर कौन-कौन से हैं, ये यहाँ पर देखिए आप, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स, और दूसरा है सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स, तीसरा है एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स, और चौथा है यहाँ पर टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स। यानी जो मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स है, यानी मेटा यानी सेंट्रोमियर यहाँ पर एकदम क्या होता है, सेंटर में होता है। देखो ये सेंट्रोमियर है, ये दोनों गुणसूत्र की क्या होती हैं, भुजाएं। इस तरीके से वी आकार हो गया ना। और सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स में क्या होता है कि जो सेंट्रोमियर होता है वो एक भुजा के थोड़ा सा क्या होता है, नज़दीक होता है, यानी केंद्र के थोड़ा सा नज़दीक होता है। तो इस तरीके से देखो एल स्ट्रक्चर ये बन रही है। और एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स में क्या होता है, सेंट्रोमियर सिरे के क्या होता है, नज़दीक होता है, यानी गुणसूत्र की एक के एक से भुजा के क्या होता है, नज़दीक होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर जे बन गया। और यहाँ पर टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स में जो सेंट्रोमियर होता है वो गुणसूत्र की भुजा के सिरे पर होता है, और इस तरीके से ये क्या बन गया, आई बन गया। ठीक है, तो ये था। अब देखो क्वेश्चन यहाँ पर ये पूछा गया है मेटासेंट्रिक वाला। तो मेटासेंट्रिक में क्या होता है, गुणसूत्र जो सेंट्रोमियर होता है वो गुणसूत्र के क्या होता है, एकदम मध्य होता है, यानी दोनों भुजाओं के मध्य में क्या होता है, सेंट्रोमियर होता है। ठीक है, तो याद कर लेना अच्छी तरीके से। अब देखो गुणसूत्र की संरचना, यहाँ पर हम गुणसूत्र की संरचना देखेंगे। तो देखो ये एक क्या है, गुणसूत्र है। गुणसूत्र के बीच में ये जो आपको इस तरीके से नजर आ रही है स्ट्रक्चर, इसको गुणसूत्र बिंदु यानी सेंट्रोमियर कहा जाता है। इसी सेंट्रोमियर के आधार पर गुणसूत्र की क्या होती है, शेप डिसाइड होती है। ठीक है, अब देखो ये क्या है, क्रोमेटिड यानी गुणसूत्र की भुजाएं हैं, ये भी क्या है, गुणसूत्र की भुजाएं हैं। इस तरीके की जो स्ट्रक्चर है नज़र आती है वो मेटाफेज में आती है, यानी मेटाफेज में क्रोमोसोम्स की ये स्ट्रक्चर आपको नज़र आती है। ठीक है, इधर देखो सेंट्रोमियर यहाँ पर डिवाइड हो गया। अरे भाई सेंट्रोमियर यहाँ पर क्या हो जाता है, ऐसे डिवाइड हो जाता है, तो आधा गुणसूत्र इधर आ जाता है और आधा इधर आ जाता है, और सेंट्रोमियर इधर भी बन जाता है और इधर भी बन जाता है। ठीक है, इस तरीके की जो स्ट्रक्चर है वो किस में आती है, एनाफेज में आते हैं। वैसे तो ना सेल डिवीजन जब स्टार्ट करेंगे तो सारी फेजेज को वहाँ पर एक एक करके डिसाइड करेंगे, बस यहाँ पर थोड़ा सा ये हिंट दे दिया कि ऐसा ऐसा मेटाफेज में होता है, ऐसा किस में होता है, एनाफेज में होता है।
अब ये यहाँ पर जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रही है ये किसकी है? क्रोमोसोम की है। दिख रहा है ना? अरे दिख रहा है ना। अब देखो ये जो ऊपर इस तरीके से स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रही है इसको टीलोमियर कहा जाता है। गुणसूत्र का जो ऊपरी हिस्सा होता है उसको क्या कहा जाता है? टीलोमियर कहा जाता है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है टीलोमियर क्या होते जाते हैं? छोटे होते जाते हैं। अगर टीलोमियर का साइज छोटा नहीं हो तो इंसान कभी बूढ़ा नहीं होता। वैसे तो थाइमस वाली, थाइमस भी रिस्पॉन्सिबल होता है इस चीज़ के लिए। जैसे आप थाइमस को पकड़ लो ना तो भी इंसान क्या होता है, बूढ़ा नहीं होता। लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे बुढ़ापा आना क्या होता है, तय होता है। आप कितने ही प्रोडक्ट इस्तेमाल कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन ये होता है कि जो जन्म लेता है वो क्या होता है, एक दिन मरता अवश्य है, है ना भाई। कहने का मतलब है जो बनता है वो हमेशा क्या होता है, नष्ट भी होता है। लेकिन टीलोमियर अगर, टीलोमियर अगर छोटे ना हो तो अपन क्या होते, बूढ़े नहीं होते। तो जैसे जैसे एज बढ़ेगी टीलोमियर क्या होते जाएंगे, टीलोमियर का आकार छोटा होता हुआ चला जाएगा, ठीक है। और ये टीलोमियर और क्या करते हैं, गुणसूत्र को आपस में चिपकने से क्या करते हैं, रोकते हैं। समझ आ रहा है। अब देखो गुणसूत्र के ऊपर ये एक प्रोटीन का आवरण पाया जाता है, इसको क्या कहा जाता है, पेलिकल कहा जाता है। यहाँ पर गुणसूत्र के अंतर्गत जो द्रव्य पाया जाता है उसको क्या कहा जाता है, मैट्रिक्स कहा जाता है। और यहाँ पर देखो कुछ कोइल्ड जैसे स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है ना, इस तरीके से जाल, इस तरीके से ये कोइल्ड है, अरे कोइल्ड मतलब ऐसे फोल्ड है, ठीक है। इसको कहा जाता है क्रोमोनिमेटा। क्या कहा जाता है, क्रोमोनिमेटा कहा जाता है। क्रोमोनिमेटा के ऊपर इस तरीके से कुछ मोती जैसे स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है, इसको क्रोमोमियर कहा जाता है। यानी क्रोमोनिमेटा के ऊपर क्रोमोमियर पाया जाता है। और इसके आगे इस तरीके से नजर आ रहा है ये वाला, यहाँ पर इस तरीके से, इसको कहा जाता है प्राथमिक संकीर्णन यानी प्राइमरी कंस्ट्रक्शन। क्या कहा जाता है, प्राइमरी कंस्ट्रक्शन कहा जाता है। और इसके ऊपर प्रोटीन की डिस्क पाई जाती है। क्या पाई जाती है, प्रोटीन की डिस्क पाई जाती है। इसको काइनेटो, काइनेटो, काइनेटोकोर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, काइनेटोकोर कहा जाता है। मैंने क्या बताया, यानी ये जो इस तरीके से है, ये यहाँ पर प्राइमरी कंस्ट्रक्शन है यानी प्राथमिक संकीर्णन है, इसके ऊपर प्रोटीन डिस्क होती है, इसको काइनेटोकोर कहा जाता है। और जब सेल डिवीजन कोशिका विभाजन होता है तो यहाँ पर स्पेंडल फाइबर यानी तर्कु तंतु आकर के क्या करते हैं, जुड़ते हैं, ठीक है।
अब देखो, अब आगे यहाँ पर केंद्रिका पाई जाती है। देखो यहाँ पर ये नजर आ रही है ना केंद्रिका, न्यूक्लियोलस यहाँ पर पाई जाती है। और यहाँ पर ये है, ये क्या है, द्वितीयक संकीर्णन यानी सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन है। अब ध्यान से सुनना, ये जो सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन है वो सभी क्रोमोसोम्स में नहीं पाया जाता, यानी ये जो प्राथमिक संकीर्णन है ये सभी क्रोमोसोम्स में पाया जाता है, लेकिन जो सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन है ये सभी क्रोमोसोम्स में नहीं पाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आप, और इस सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन के आगे क्या पाया जाता है, एनओआर पाया जाता है। एनओआर यानी केंद्रक संगठन क्षेत्र, जिसको न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजर रीजन भी कहा जाता है। और इसके आगे इस तरीके से जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रही है इसको सैटेलाइट कहा जाता है, या भी इसको टेराबेंट भी कहा जाता है, हिंदी में इसको अनुसंग कहा जाता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैंने क्या बताया कि प्राइमरी कंस्ट्रक्शन यानी प्राथमिक संकीर्णन है वो सभी क्रोमोसोम्स में पाया जाता है, सभी गुणसूत्रों में पाया जाता है, लेकिन ये जो द्वितीयक संकीर्णन सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन है और एनओआर यानी जो केंद्रक संगठन क्षेत्र है और जो सैटेलाइट है ये सभी गुणसूत्रों में नहीं पाया जाता। कुछ ही क्रोमोसोम्स, कुछ ही गुणसूत्र होते हैं जिनमें ये पाया जाता है। ठीक है, ये जो स्ट्रक्चर थी ये किसकी स्ट्रक्चर थी, ये क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर थी। समझ में आ गई, बहुत अच्छे से मैंने क्लियर कर दी और मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपका हर एक पॉइंट क्या हो रहा है, क्लियर हो रहा है। फट से रिपीट करती हूँ, ध्यान से सुनना। देखो ये जो ऊपर की स्ट्रक्चर है गुणसूत्र की, इसको टीलोमेयर कहा जाता है। टीलोमियर गुणसूत्रों को आपस में चिपकने से रोकते हैं। गुणसूत्र के ऊपर जो आवरण पाया जाता है प्रोटीन का, उसको पेलिकल कहा जाता है। क्रोजो, क्रोमोसोम के अंतर्गत जो द्रव्य पाया जाता है उसको मैट्रिक्स कहा जाता है। और यहाँ पर ये जो इस तरीके से स्ट्रक्चर है, है ना, ये क्या होती है, क्रोमोनिमेटा होती है। क्रोमोनिमेटा के ऊपर इस तरीके से मोती जैसी स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसको क्रोमोमियर कहा जाता है। यहाँ पर ये प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होता है जिस पर प्रोटीन की डिस्क होती है और उसको काइनेटोकोर कहा जाता है। ठीक है, आगे जब हम चलते हैं तो यहाँ पर न्यूक्लियोलस केंद्रिका प्रेजेंट होती है, ये यहाँ पर सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन होता है और इसके आगे ये एनओआर यानी केंद्रक संगठन क्षेत्र न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजेशन रीजन यहाँ पर प्रेजेंट होता है। और इसके ऊपर ये यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है इसको सैटेलाइट या फिर टेराबेंट या फिर हिंदी में इसको अनुसंग कहा जाता है। सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन हो गया, एनओआर हो गया और सैटेलाइट हो गया, सभी क्रोमोसोम्स में नहीं पाए जाते, कुछ ही क्रोमोसोम्स में पाए जाते हैं, जबकि जो प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होता है वो सभी क्रोमोसोम्स पे पाया जाता है। तो ये थी क्रोमोसोम्स की स्ट्रक्चर। ठीक है, अब देखो टीलोमियर, एक एक करके सारी चीज़ों को यहाँ पर हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, एक मिनट, हम्म, टीलोमियर गुणसूत्र का सिरा होता है, ऊपर ऐसे बता दिया। इसके कारण गुणसूत्र एक दूसरे से चिपकते नहीं हैं। आयु बढ़ने के साथ साथ टीलोमियर क्या होते जाते हैं, छोटे होते जाते हैं। पेलिकल, गुणसूत्र पर पाया जाने वाला जो प्रोटीन का आवरण होता है वो क्या होता है, पेलिकल होता है। मैट्रिक्स, गुणसूत्र में पाया जाने वाला द्रव्य क्या होता है, मैट्रिक्स कहलाता है। ठीक है, क्रोमोनिमेटा, गुणसूत्र में कॉइल्ड फिलामेंट पाए जाते हैं, इस तरीके से बता दिया। हाँ, जिन्हें क्रोमोनिमेटा कहते हैं। ये डीएनए को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। डीएनए को रिप्रेजेंट कौन करता है, क्रोमोनिमेटा करते हैं। क्रोमोमियर क्या होते हैं, ये क्रोमोनिमेटा के ऊपर बीड नुमा संरचनाएं होती हैं जो कहाँ पर पाई जाती हैं, क्रोमोनिमेटा के ऊपर पाई जाती है। प्राथमिक संकीर्णन, ये सेंट्रोमियर यानी गुणसूत्र को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। और क्रोमोनिमेटा किसको रिप्रेजेंट करता है, डीएनए को करता है। और प्राइमरी कंसंट्रेशन ये किसको करता है, सेंट्रोमियर को रिप्रेजेंट करता है, यानी गुणसूत्र बिंदु को रिप्रेजेंट करता है। इस पर दो प्रोटीन डिस्क पाई जाती हैं, बता दिया इस तरीके से, है ना। और इसे काइनेटोकोर कहते हैं, जिस पर कोशिका विभाजन के समय क्या जुड़ते हैं, स्पंडल फाइबर जुड़ते हैं, तर्कु तंतु जुड़ते हैं। ठीक है, और स्पंडल फाइबर का फॉर्मेशन कैसे होता है, बेसल बॉडीज से होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ। अब यहाँ पर देखिए सेकेंडरी कंसंट्रेशन, सेकेंडरी कंसंट्रेशन में क्या होता है, कुछ गुणसूत्रों में द्वितीयक संकीर्णन भी पाया जाता है और इस संकीर्णन पर एनओआर पाया जाता है, जहाँ पर क्या होती है, केंद्रिका स्थित होती है। मैंने क्या बताया कि ह्यूमन बीइंग में पांच केंद्रिकाएं उपस्थित हो सकती है, जो कहाँ पर पाई जाती है, एनओआर रीजन में पाई जाती है। एनओआर रीजन कहाँ पर प्रेजेंट होता है, ये सारी चीज़ें अभी आपकी क्लियर हो गई होंगी। अब देखिए द्वितीय संकीर्णन के परे सैटेलाइट टेराबेंट या अनुसंग पाया जाता है। जिस गुणसूत्र में अनुसंग या सैटेलाइट होगा उसे सेट गुणसूत्र कहते हैं। सेट गुणसूत्र किसे कहते हैं भाई, जिसमें सैटेलाइट प्रेजेंट होती है उसे सेट गुणसूत्र कहा जाता है। अब यहाँ पर देखिए कैरियोटाइप क्या होता है, ये karyotype it represent group of character of chromosomes like shape, size. Karyotype का मतलब होता है कि जैसे क्रोमोसोम के जो करेक्टर हो गया, उनका शेप हो गया, उनकी साइज हो गई, उनका आकार हो गया, उनकी आकृति हो गई, ये सब रिप्रेजेंट करते हैं, उसको क्या कहा जाता है, कैरियोटाइप कहा जाता है। ठीक है, और आइडियोग्राम किसे कहा जाता है, कैरियोटाइप को जिस डायग्राम के द्वारा प्रदर्शित करते हैं उसको क्या कहा जाता है, आइडियोग्राम कहा जाता है। ठीक है, तो ये छोटी-छोटी दो चीज़ें हैं जो आप याद रखेंगे। अब देखो ये भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, जनरल science में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखो गुणसूत्र, गुणसूत्र दो तरीके के गुणसूत्र होते हैं, क्रोमोसोम्स टू टाइप्स के होते हैं। पहला है अलिंग गुणसूत्र जिसको ऑटोसोम्स कहा जाता है, दूसरा है लिंग गुणसूत्र जिसको सेक्स क्रोमोसोम्स कहा जाता है, या फिर इसको क्या कहा जाता है, एलोसोम्स कहा जाता है। ठीक है, ये जो अलिंग गुणसूत्र यानी ऑटोसोम्स हैं, ये सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर का क्या करते हैं, डिटर्मिनेट करते हैं, निर्धारण करते हैं। यानी द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का निर्धारण ऑटोसोम्स करते हैं, जबकि लिंग का निर्धारण यानी सेक्स डिटर्मिनेट है वो कौन करते हैं, ये लिंग गुणसूत्र यानी सेक्स क्रोमोसोम्स या फिर एलोसोम्स करते हैं। समझ में आ गया? आप सबको पता है कि ह्यूमन बीइंग में 26 क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, यानी टू एन बराबर फोर्टी सिक्स। और अगर पेड़ की बात करें तो कितने होते हैं, 23 पेड़ होते हैं, यानी 23 जोड़े गुणसूत्र हमारे शरीर में पाए जाते हैं। ठीक है, और 46 क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। जोड़े में 23 हो गया और गुण पूरे क्रोमोसोम्स कितने हो गए, 46 हो गए। अब मुझे एक बात बताना, ये देखो इधर टू एन बराबर कितने होते हैं, 46 होते हैं। 23 पेयर्स हमारे अंतर्गत पाए जाते हैं, यानी एन बराबर कितने हो गए, 23 हो गए। अब देखो 23 में से 22 जोड़े ऐसे होते हैं जो कैसे होते हैं, ऑटोसोम्स होते हैं, अलिंग गुणसूत्र होते हैं, जो कि द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का क्या करते हैं, निर्धारण करते हैं। और उसमें जो लास्ट वाला जो पेड़ होता है 23 यानी ट्वेंटी थर्ड वाला जो पेड़ होता है वो क्या करता है, सेक्स का निर्धारण करता है, यानी ये मेल होगा या फिर फीमेल होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है ना भाई, बच्ची बच्चा होगा, मेल होगा या फिर फीमेल होगी, बच्चा होगा या बच्ची होगी, ये जो डिसाइड है वो 23 वाला गुणसूत्र करता है। समझ में आ गया भाई। 22 कितने होते हैं, 22 पेयर्स होते हैं वो ऑटोसोम्स होते हैं, और जो 23 होते हैं वो क्या होते हैं, एलोसोम्स होते हैं। तो ये था। अब देखो आप सबको पता है, ये सबको पता है साइंस वालों को, फीमेल में 44 ऑटोसोम्स और ये एक्स एक्स 23 वाला क्या होता है, पेड़ होता है। अगर फीमेल है तो वहाँ पर एक्स एक्स होगा और जो मेल है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, तो ये फीमेल का है और ये किसका है, मेल का है। अब यहाँ पर देखिए क्रोमेटिन, क्रोमेटिन भी ये दो टाइप का होता है, एक you chromatin होता है, दूसरा हिटेरोक्रोमेटिन होता है। You chromatin और हिटेरोक्रोमेटिन के बारे में इमिल हेट्ज ने बताया। और ये जो you chromatin है ये हल्का अभिरंजित होता है, यानी आनुवंशिक रूप से ये क्या होता है, एक्टिव होता है। ये कैसा होता है हिटेरोक्रोमेटिन, ये गहरा अभिरंजित होता है, आनुवंशिक रूप से कैसे होता है, इनएक्टिव होता है। तो ये क्रोमेटिन के बारे में था, है ना, पूछ लिए तो बता देना।
अब देखो इसी के साथ में ये न्यूक्लियस क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। और मैं ये मान के चल रही हूँ कि सारे पॉइंट्स आपके क्या हो गए, क्लियर हो गए, अच्छे से याद हो गए। यहाँ से दो क्वेश्चन आराम से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देखो ये जो आ, आपके 40-45 मिनट है, इसमें से आपके दो क्वेश्चन सही हो जाएंगे आराम से, अच्छे तरीके से आप पढ़ोगे तो, है ना। अब देखो मैंने आपको क्या क्या बताया, न्यूक्लियस की स्ट्रक्चर आपको बता दी, ठीक है। और जो न्यूक्लियस के ऊपर जो मेम्ब्रेन पाई जाती है, केंद्रक झिल्ली, उनके बारे में बता दिया, ठीक है। फिर हमने न्यूक्लियोप्लाज्म केंद्रक द्रव्य के बारे में पढ़ा, न्यूक्लियोलस केंद्रिका के बारे में पढ़ा, ठीक है। इसके बाद केंद्रिका का संगठन जो कि तंतुमय भाग, कणिकामय भाग और पास अमोरफा में इसका संगठन होता है, क्रोमेटिन धागे पड़े। फिर हमने गुणसूत्र देखा, ठीक है, गुणसूत्र की साइज देखी और यहाँ पर किस किस में कितने कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं वो देखे। गुणसूत्र की जो आकृति है, आकार है, वो सेंट्रोमियर के द्वारा डिसाइड होता है, गुणसूत्र बिंदु के द्वारा डिसाइड होता है, वो कितने टाइप का होता है वो यहाँ पर हमने डिस्कस किया। गुणसूत्र की स्ट्रक्चर को हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया, ठीक है। फिर गुणसूत्र के बारे में हमने थोड़ा सा और पढ़ा और फिर गुणसूत्र कितने प्रकार के होते हैं ये हमने देखा। और इसके बाद में हमने देखा क्रोमेटिन भी कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। इसी के साथ में Cell biology के जितने भी Cell orgenells थे वो सारे के सारे यहाँ पर क्या हो जाते हैं, कंप्लीट हो जाते हैं। अब सेल डिवीजन का पोर्शन बचेगा, कोशिका विभाजन का पोर्शन बचेगा, जिसमें फेजेज हैं। दो क्वेश्चन वहाँ से भी पूछे जाने की संभावनाएं लगातार बनी रहती हैं क्योंकि फेजेज में भी क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। आपने पीछे के पुराने पेपर उठा करके देखे होंगे तो क्वेश्चन आते हैं वहाँ से, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। इसके बाद में मैं biology सॉरी बॉटनी का पोर्शन स्टार्ट करूँगी, ठीक है। दो यूनिट है ग्रेजुएशन की जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, तो वो पढ़ेंगे इसके बाद अपन। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। हाँ हाँ सुनो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है और आपको कमेंट भी करने हैं, है ना। अच्छा लगे तो कमेंट करना है, बहुत अच्छा लगे तो आपको क्या करना है, दोस्तों के साथ में शेयर भी करना है, और भी अच्छा लगे तो शेयर और कमेंट दोनों करना है, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।